Hello student, welcome to our YouTube channel. तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ हमारे चैप्टर नंबर सेवन है sound W B W B West Bengal board का, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और ये लास्ट चैप्टर है हमारे Physical Science का, क्लास नाइन का। तो उससे जो जितने भी रिलेटेड क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्ज़ाम में इंपॉर्टेंट हैं और आपकी जानकारी के लिए भी, तो वो सारे मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए, जितना भी मुझे अच्छा लगा। और इससे भी पहले मैंने आपके बुक से, जो निर्मल प्रकाशन का बुक है, उससे मैंने बहुत सारे क्वेश्चन आंसर हिंदी में भी करवा रखे हैं। तो हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए भी दुखी होने की बात नहीं हुई कि हाँ हिंदी में नहीं है क्वेश्चन, और मैं इसके ज़रिए भी आप लोगों को हिंदी में एक्सप्लेन करते जाऊंगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से कि व्हाट इज़ साउंड, साउंड क्या है, ध्वनि क्या है, और what type of waves are sound waves in air, किस तरह का वे, किस तरह का वेव होता है, तरंगे होती हैं साउंड वेव्स इन एयर में। तो साउंड को हम लोग क्या जानते हैं कि sound is a form of energy, एक प्रकार की ऊर्जा है, ध्वनि एक प्रकार की ऊर्जा है। Sound is that form of energy makes us hear, यानी जिससे सुनने की संवेदना उत्पन्न होती है, सेंसेशन उत्पन्न होती है, उसी को हम लोग साउंड या ध्वनि कहते हैं। एयर में टू टाइप्स के वेव्स होते हैं, साउंड के टू टाइप्स के वेव्स होते हैं, तरंगे होती हैं, जिनको लॉन्गिट्यूडनल वेव्स और भी और ट्रांसवर्स वेव्स भी कहा जाता है। तो लॉन्गिट्यूडनल वेव्स किसको कहा जाता है, यानी कि अनुदैर्घ्य तरंग किसको कहा जाता है। हिंदी में इसे समझते हैं कि जिस तरंग में कंपित कणों का कंपन जो तरंग की गति की ही दिशा में होता है, कंपन तरंग की गति की ही दिशा में होता है, उसे हम लोग लॉन्गिट्यूडनल वेव्स यानी अनुदैर्घ्य तरंग कहा जाता है, ठीक है। हवा में ध्वनि का गमन अनुदैर्घ्य तरंग से ही होता है। तो इसको हम लोग इंग्लिश में समझते हैं कि a wave in which the particles of the medium vibrate back and forth, back and forth जैसे कि यहाँ डायग्राम में आपको दिख रहा है यहाँ पर कि बैक एंड फोर्थ में हो, ठीक है। तो ये जैसे ए बी है, सॉरी, जो ए बी है, ए बी एक लाइन साउंड का दिशा है और वहाँ पर ए बी में ए और बी बैक एंड फोर्थ में हो रहा है, A B and B, A B इस तरह से करके जब वो हो बैक एंड फोर्थ आगे और पीछे की तरफ हो तो उसको सेम डायरेक्शन में हो, which is the wave is moving is called the longitudinal waves. Longitudinal waves can be produced in all the three medium. ये लिक्विड में भी हो सकता है, सॉलिड में भी हो सकता है और गैसेस में भी हो सकता है, ठीक है। तो लॉन्गिट्यूडनल वेव्स को ऐसे समझ लिया आप लोग। तो उसके बाद है ट्रांसवर्स वेव्स किसको कहा जाता है, जिसको अनुप्रस्थ तरंग भी कहा जाता है हमारी हिंदी में। A wave in which the particles of the medium vibrate up and down, up and down और राइट एंगल्स की डायरेक्शन में हो, to the direction in which the waves is moving is called a transverse waves. यहाँ पर जैसे आपको डायग्राम में दिख रहा है कि ये डायग-, ये right angle triangle, right angle की दिशा में ही हो रहा है और उसी दिशा में ये ट्रांसवर्स वेव्स, जिस दिशा में ये वेव जो मूव कर रहा है उसको हम लोग ट्रांसवर्स वेव्स कहा जाता है, यानी अनुप्रस्थ तरंग कहा जाता है। अनुप्रस्थ तरंग उस तरंग को कहा जाता है जिसमें कणों की जो सरल आवृत्ति गति होती है वो तरंग की गति की दिशा में समकोणिक हो, यानी कि एंगल, राइट एंगल में हो। जैसे कि पानी में, पानी की सतह पर जो उत्पन्न जो तरंगें होती हैं वो अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं। आपने देखा होगा इस तरह की जो वाइब्रेशन जो होता है पानी में, इसको हम लोग जनरली देखते हैं इस तरह से रिपल की तरह जाता है, रिपल की तरह। जब आपने देखा होगा पानी में इस तरह रिपल की तरह वो बढ़ते हुए जाता है। तो ये जो तरंगे जो होती हैं वो है ट्रांसवर्स वेव्स, ठीक है। इस तरह की तरंगें कहाँ होती है? Transverse waves can be produced only in solid and liquids. Solid और लिक्विड्स में ही इस तरह के वेव तरंगे उत्पन्न होती हैं जिसको हम लोग अनुप्रस्थ तरंग कहा जाता है, लेकिन ये गैसेस में नहीं होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि relationship between the velocity, frequency and wavelength of a wave. किसी का रिलेशनशिप निकालिए, इनके बीच में क्या संबंध है, आ, वेग, त्वरण और वेवलेंथ ऑफ ए वेव। किसी तरंग का वेवलेंथ निकालना है तो उसके बीच में क्या संबंध है। हम लोग चूँकि जानते हैं कि वेलोसिटी इज इक्वल टू होता है डिस्टेंस बाय टाइम, यानी कि दूरी बटा समय को हम लोग क्या कहते हैं, दूरी बाय समय को हम लोग कहते हैं वेग कहते हैं, ठीक है। तो माना कि a wave travels a distance lambda, lambda जिसको इस तरह का साइन दिया गया है इन टाइम टी में, एक तरंग है जो कि एक डिस्टेंस लैम्डा में तय करती है टाइम टी में। तो उसके बाद क्या होगा, डिस्टेंस, हमने डिस्टेंस बाय टाइम यहाँ पर हमने लिखा, तो वो लैम्डा क्या है, वो एक डिस्टेंस है, तो वो टाइम टी में यदि वो ट्रैवल करती है तो v is equal to हम लोग लिख सकते हैं लैम्डा बाई टी। यहाँ टी क्या है, T is the time taken by one wave, एक वेव के लिए जितना टाइम लिया जा रहा है उसको टी से कहा जा रहा है। क्योंकि हम लोग क्या जानते हैं कि one by T becomes the number of waves per second and then is known as frequency. हम लोग जानते हैं कि जो एक बटा यानी कि जितना टाइम है उसका वन बाई टी बिकम्स कितना हुआ, number of waves per second, this is known as frequency, इसको फ्रीक्वेंसी कहा जाता है। तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं कि यहाँ पर lambda into one by T होगा, तो इसको हम लोग एफ लिख सकते हैं, वन बाई टी की जगह पर एफ लिख सकते हैं, इसलिए we is equal to हुआ एफ इंटू लैम्डा। यह यहाँ एफ क्या है, यहाँ एफ है फ्रीक्वेंसी। यहाँ पर कहीं कहीं पर आप लोगों को एन लैम्डा भी मिल सकता है, तो एन मीन्स होता है फ्रीक्वेंसी भी हो सकता है। तो किसी किसी बुक में एन भी दिया है तो घबराने की बात नहीं है, आप एफ भी लिख सकते हैं, कोई गलत नहीं होगा, एन भी लिख सकते हैं, गलत नहीं होगा। एफ मीन्स हुआ फ्रीक्वेंसी और लैम्डा मीन्स हुआ वेवलेंथ, यानी कि लंबाई, डिस्टेंस। वेवलेंथ को हम लोग क्या कह सकते हैं, डिस्टेंस कह सकते हैं। तो इनके बीच में यही रिलेशन होता है, ठीक है।
साउंड कहाँ पे travel, sound travels through in a medium. Sound को मीडियम की ज़रूरत पड़ती है ट्रैवल्स होने के, विदाउट मीडियम साउंड ट्रैवल नहीं कर सकता है, यानी कि माध्यम की ज़रूरत होती है। Sound waves are also called mechanical waves. Sound waves को मैकेनिकल वेव्स यानी कि यांत्रिक तरंगे भी कहा जाता है, क्योंकि दे नीड अ मटेरियल, इनको एक मटेरियल की ज़रूरत पड़ती है, because they need a material medium, जैसे कि सॉलिड, गैस और लिक्विड फॉर प्रोपोगेशन। माध्यम होना चाहिए इनके बीच में, इनका, आ, इनको मूव करने के लिए वो इस माध्यम की ज़रूरत पड़ती है। Sound waves can not travel through a vacuum. Vacuum में साउंड वेव्स नहीं ट्रैवल कर सकता है, क्योंकि जब हम वहाँ से कहीं आपने देखा हो ना बेलजार वाला जो एक, आ, एक्सपेरिमेंट है आपके कि ध्वनि के गमन के, की, के लिए माध्यम की ज़रूरत होती है। यदि हम वायु चूसक पंप से वायु को निकाल देते हैं तो वहाँ पर वायु लेस हो जाएगा, मीन्स वहाँ पर हवा नहीं होगा, तो जिसके कारण साउंड का प्रोपगेशन नहीं होगा, इसलिए मीडियम की ज़रूरत पड़ती है। तो इसलिए वैक्यूम में वहाँ पर साउंड ट्रैवल नहीं कर सकता है। लेकिन light waves and light waves और radio waves can travel even through the vacuum. Vacuum में लाइट वेव्स भी ट्रैवल कर सकता है और रेडियो वेव्स भी ट्रैवल कर सकते हैं वैक्यूम में। आपसे पूछा जाए क्वेश्चन वेव्स कि कौन सा ऐसा वेव है जो वैक्यूम में ट्रैवल कर सकता है, तो आप लिख सकते हैं लाइट वेव और रेडियो वेव्स। ठीक है, क्वेश्चन को इस तरह से भी टर्न करके पूछा जा सकता है कि how are the wavelength and frequency of a sound wave related to the speed. Speed से किस तरह से इनके बीच में क्या रिलेशन है, किस तरह से रिलेटेड है, क्या संबंध है, क्या संबंधित है। तो हम लोग लिख सकते हैं कि speed of sound wave is equal to क्या होता है, एन इंटू लैम्डा यानी कि फ्रिक्वेंसी इंटू वेवलेंथ या फिर एफ इंटू वेवलेंथ। इसको हम लोग V is equal to F into lambda भी लिख सकते हैं। इस पे आधारित on the basis of this formula हम लोग इसको लिख सकते हैं। कुछ ऐसे भी न्यूमेरिकल आ सकते हैं जिसको आप करे, करेंगे इस तरह से तो ज़्यादा इजी होगा और अच्छे से समझ में आएगा। तो मैं कुछ न्यूमेरिकल्स भी आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। यहाँ पर न्यूमेरिकल है फर्स्ट वाला कि calculate the wavelength of a sound wave. Wavelength निकालिए एक साउंड वेव का जिसकी फ्रिक्वेंसी है two twenty two, two twenty hertz है। फ्रिक्वेंसी को हर्ट्ज में मापते हैं और स्पीड कितना है four forty metre per second in a given medium. जो भी मीडियम में दिया जा रहा है वहाँ पर इसकी फ्रीक्वेंसी इतना दे दी गई है और क्या दे दिया गया है, एफ दे दिया गया है। तो हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें ले वेवलेंथ फाइंड आउट करना है। तो इस फॉर-, इस फॉर्मूले से हम लोग निकाल सकते हैं कि V equal to F into lambda. यहाँ पर भी भी दे दिया गया है और एफ भी मीन्स फ्रीक्वेंसी भी दे दिया गया है। तो हमें लैम्डा फाइंड आउट ऐसे कर सकते हैं। तो लैम्डा इज इक्वल टू क्या आएगा, टू मीटर आ सकता है। What is the audible range of a average human ear. हमारे कानों की जो सुनने की जो क्षमता होती है वो कितना है, कहाँ से कहाँ तक हमने कानों को कौन सा एक रेंज में हम किसी भी साउंड को सुन सकते हैं। तो average average range of frequency हमारे, अ, ह्यूमन ईयर की कितनी है, twenty hertz to Twenty hertz to twenty thousand hertz, twenty hertz to twenty thousand hertz में हम लोग ऑडिबल, ये हमारे रेंज के साउंड को हम लोग ह्यूमन ईयर से सुना जा सकता है, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन दिया जा रहा है कि the frequency of a source of sound is hundred hertz, F दे दिया गया हमारे पास, और how many times does it vibrates in a one a minute, एक मिनट में कितना ये वाइब्रेट कर सकता है, ठीक है। The frequency of hundred hertz means क्या हुआ कि the source of sound vibrate in hundred times, ठीक है, इन वन सेकेंड, एक सेकेंड में वो हंड्रेड टाइम्स वाइब्रेट हो रहा है <clears throat> यानी कि एक मिनट में सिक्सटी सेकेंड होते हैं, एक मिनट में सिक्सटी सेकेंड होते हैं, तो चूँकि number of vibration in one second कितना हुआ हंड्रेड हर्ट्ज, तो एक सेकेंड में कितना वाइब्रेट करेगा, number of vibration in sixty second में कितना करेगा, हंड्रेड इंटू सिक्सटी, यानी कि इतना वाइब्रेट कर सकता है, इतना टाइम्स वाइब्रेट कर सकता है एक sound, the source of sound vibrate in इतना टाइम्स इन अ मिनट, इन एक मिनट में, यानी इन अ मिनट, ठीक है। समझ में आया कि यहाँ पर हमारे पास फ्रीक्वेंसी दे दिया गया है और लिख रहा है कि the how many times does it vibrate in a minute, ठीक है, एक मिनट में कितना वाइब्रेट हो सकता है, the source of sound vibrates in hundred times एक सेकेंड में, ठीक है। तो एक मिनट में कितना होगा सिक्सटी सेकेंड, और सिक्सटी सेकेंड्स में एक सेकेंड में हंड्रेड टाइम्स हो रहा है, तो फिर सिक्सटी सेकेंड में उसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें आंसर मिल जाएगा। अब क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि the sound follow the same laws of reflection, laws of reflection as a light does, explain. क्या जो साउंड भी उसी तरह के लॉज यानी उसी तरह के नियम को ही ऊपर डिपेंड करता है जैसा कि लाइट के, आ, लाइट जो हमारे ध्वनि, सॉरी प्रकाश, प्रकाश की जो, जो लॉ है उसके अनुसार भी क्या साउंड के भी लॉ हो सकते हैं? साउंड के भी वैसे ही लॉ होते हैं जैसे कि लाइट के होते हैं। यहाँ पर हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं और ऐसा होता भी है कि sound is reflected in the same way as light. Sound भी उसी तरह से रिफ्लेक्ट होता है जिस तरह की लाइट होता है। So the sound follows the same laws, उसी तरह से वे भी एक सेम लॉज को ही फॉलो करता है जैसा कि लाइट करता है। उसमें भी इस तरह के ही नियम होते हैं कि सिद्धांत होते हैं। The incident sound wave and the reflected sound wave and the normal at the point of incidence all lie in the same plane. एक ही प्लेन पे ये तीनों रहते हैं, incident, incident sound, reflected sound and the normal, ठीक है, lie at the, at the point of incidence, जहाँ पर ये इंसिडेंस हो रहा है, ठीक है, all lie in the same plane, एक ही प्लेन पर ये भी स्थित होते हैं, ठीक है। उसके बाद है।
The angle of reflection of sound is always equal to the angle of incidence of sound, यानी दोनों का एंगल सेम होता है, यानी ये जो एंगल हुआ, ये जो एंगल हुआ है और ये जो एंगल हुआ, ये दोनों क्या होंगे, हमेशा इक्वल होंगे, ठीक है। और यहाँ पर दिया गया है क्वेश्चन कि give two practical application of reflection of sound wave. Practical application क्या हो सकता है इसका, ये हमारे वर्किंग ऑफ मेगाफोन में, मेगाफोन के प्रैक्टिकल एप्लीकेशन हो सकते हैं, और स्टेथोस्कोप में भी practical application of sound wave का हो सकता है, जिसका हम लोग प्रैक्टिकली करते हैं। डॉक्टर स्टेथोस्कोप यूज़ करते हैं, मेगाफोन यूज़ किया जाता है, तो ये साउंड वेव के ही पर ही आधारित होता है, रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड वेव पर ही आधारित होता है, ठीक है। यहाँ पर एक और क्वेश्चन है कि a sound wave travels at a medium of इतना मीटर, ठीक है, एक मीडियम में आ, जिसकी स्पीड दिया गया है, एक साउंड वेव ट्रैवल कर रहा है जिसका स्पीड दिया गया है, if its wavelength is 1.5 centimetre तो व्हाट इज़ द फ्रीक्वेंसी, और क्या ये साउंड सुनने लायक है, विल इट बी ऑडिबल। तो स्पीड ऑफ साउंड वेव यहाँ पर हमारा दे दिया, भी दे दिया, हमें फ्रीक्वेंसी निकालना है, वेवलेंथ लैम्डा दे दिया यानी 1.5 सेंटीमीटर, तो हम लोग इसको 1.5 सेंटीमीटर इसको पहले, पहले हम लोग मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं, क्योंकि वे मीटर पर सेकेंड क्या है, वेलोसिटी दिया हुआ है, तो इसको भी हम लोग दोनों का यूनिट हमें सेम होना चाहिए, तो इसलिए हम इसको मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं, 1.5 डिवाइडेड बाई 100 मीटर, तो हमारे पास जो आएगा 0.015 मीटर, ठीक है। तो v is equal to हम लोग चूँकि जानते हैं कि v is equal to क्या होता है, एफ इंटू लैम्डा, हमें लैम्डा फाइंड आउट करना है, हमारे पास v दे दिया है और लैम्डा दे दिया है, सॉरी हमें f फाइंड आउट करना है, हमारे पास लैम्डा दे दिया गया है और v दे दिया गया है, तो हम, हम उससे f निकालेंगे, डिवाइड करने के बाद हमें इतना हर्ट्ज आएगा। ये हमारे, हम इसको ये ज़्यादा है हमारे, अ, फ्रीक्वेंसी रेंज से, तो ये ऑडिबल नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि in which of the three media, medium में एयर, वाटर और आयरन में does sound travel the fastest as a at a particular time, particular temperature दिया गया, सॉरी टेम्परेचर दिया गया है, एक पार्टिकुलर टेम्परेचर पर किस मीडियम में साउंड सबसे ज़्यादा तेज़ ट्रैवल कर सकता है। The sound travels the fastest in a solid medium, सबसे ज़्यादा सॉलिड मीडियम में ही साउंड फास्टेस्ट यानी सबसे ज़्यादा तेज़ वहीं पर ही ट्रैवल करता है, गमन कर सकता है, सॉरी ध्वनि गमन कर सकती है, क्योंकि out of air, water and iron, iron is a solid, इसीलिए therefore sound travels fastest in iron. यहाँ पर आयरन में इसलिए, उम, साउंड ट्रैवल कर सकता है क्योंकि आयरन के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो काफ़ी एक दूसरे से सटे होते हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं, उसी तरह से लिक्विड के मॉलिक्यूल्स थोड़े से दूर होते हैं और गैसियस के तो मॉलिक्यूल्स काफ़ी ज़्यादा दूर होते हैं, तो वहाँ पर reflection of sound means sound का जो प्रोपोगेशन होता है वो बहुत धीमी गति से होगा as a comparison of iron, तो इसलिए iron is the fastest movement of sound.
यहाँ पर क्वेश्चन और भी है, इको से रिलेटेड क्वेश्चन है कि an echo return in three second. हम मैंने इको नहीं लिखा, इको बहुत ईजी होता है और इको का डिफिनेशन भी आपके बुक में है, तो इसलिए मैंने इको नहीं लिखा है। इको है, सोनार है और अल्ट्रासोनिक वेव है, ये सब आपके बुक में ही दिया गया है। यदि आपको आपको इसमें कुछ प्रॉब्लम हुआ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उनका डिफिनेशन आप लोगों को दे दूँगी, ठीक है। तो अल्ट्रासोनिक वेव किसको कहते हैं, इको किसको कहा जाता है, सोनार किसको कहा जाता है, ये सब मैंने पहले ही करवा रखा है। आप जाके प्लेलिस्ट में देखिए, क्लास नाइन के Physical Science में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इको से रिलेटेड क्वेश्चन है कि an echo return in three seconds, echo return हो रहा है थ्री सेकेंड में, what is the distance of reflecting surface. Echo से कितना मतलब जो साउंड जो जो जा रहा है फिर वहाँ से इको जो हमें मिल रहा है तो वो डिस्टेंस कितना होगा रिफ्लेक्टिंग सरफेस का फ्रॉम द सोर्स, उस सोर्स से जहाँ उस स्रोत से जहाँ से साउंड जा रहा है फिर वो रिफ्लेक्ट होके वापस आ रहा है, तो दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना होगा। Given that the sound speed of sound यहाँ पर दे दिया गया है जिस मीडियम में वो है। यहाँ पर लिख रहा है कि the time taken by the sound to travel from the sorry source to the reflecting surface, वहाँ से कितना टाइम लगा साउंड को ट्रैवल करने के लिए from the source to the reflecting surface, reflecting surface से और फिर बैक हुआ to the source in the form of an echo. Echo के फॉर्म में जब हम लोग जानते हैं ना कि इको वाइब्रेट होता है, यानी हम लोग एक भी साउंड निकालेंगे तो फिर वहाँ पर वो वाइब्रेट होकर फिर से हमें मिलेगा वो साउंड, तो वो कितना सेकंड कितना टाइम ले रहा है, in the form of echo में तीन सेकंड टाइम ले रहा है। तो हम लोग क्या जानते हैं कि ये इको किस तरह से आता है, तो ये कितना होगा, हाफ होगा। So the time taken by the sound to travel from the source to the reflecting surface will be the half of this time. इस जितना टाइम दिया गया है यानी उससे उससे उसका जो इको आएगा हमें रिटर्न में एक बार में वो थ्री बाई टू हाफ होगा, तो हमें कितना निकलेगा वन पॉइंट फाइव सेकेंड। यहाँ पर स्पीड इज इक्वल टू हम लोग क्या जानते हैं, डिस्टेंस बाई टाइम, तो स्पीड हमें मिल चुका है, डिस्टेंस हमें नहीं पता, हमें डिस्टेंस फाइंड आउट करना है और टाइम भी हमें मिल गया, हमने इसको मल्टीप्लाई कर दिया तो हमें फाइव वन थ्री यानी कि फाइव हंड्रेड थर्टीन मीटर हमें वहाँ से डिस्टेंस मिला, ठीक है। हमेशा इको को जब परिभाषा जानेंगे आप लोग तो प्रतिध्वनि की तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा कि प्रतिध्वनि, तो प्रतिध्वनि किसे कहा जाता है कि ध्वनि का किसी बाधा से परावर्तित होकर मूल ध्वनि मूल ध्वनि से अलग और स्पष्ट पुनः सुनने जाने की घटना को ही ध्वनि का प्रतिध्वनि कहा जाता है। ये याद है ना आप लोगों को कि ध्वनि को, ध्वनि का किसी बाधा से परावर्तित होकर, किसी बाधा से परावर्तित होकर मूल ध्वनि से अलग, जितना उसका मूल ध्वनि है उससे अलग और लेकिन स्पष्ट साफ पुनः सुने जाने वाली घटना को ही ध्वनि का प्रतिध्वनि कहा जाता है। तो जो मूल ध्वनि की अपेक्षा कुछ थोड़ी सी मंद सुनाई देती है लेकिन स्पष्ट सुनाई देती है। यहाँ पर एक और क्वेश्चन है, सोनार से रिलेटेड है। अ सबमरीन सेंड से सोनार, सोनार जानते हैं ना कि सोनार क्या होता है, सोनार का यूज़ क्या है, सोनार कैसे कार्य करता है।
एक ट्रांसमीटर के तौर पे सोनार का काम होता है और ये बिल्कुल ही मैं सी वगैरह में काम किया जाता है सोनार का। A submarine sends a sonar sonar plus pulse which returns from the under water cliff, जो कि अंडर वाटर वहाँ से ये 1.02 सेकेंड में एक सोनार पल्स आ रहा है, हमें मिल रहा है। If the speed of sound in salt water इतना दे दिया, सॉल्ट वाटर में ही आएगा, तो how far the away is the cliff, वो कौन सा, वो क्लिफ से जो साउंड आ रहा है, सोनार जो आ रहा है हमें, वो कितना डिस्टेंस है। तो सेम यहाँ पर भी वही चीज़ होगा कि the time taken by the sonar to go from the submarine to the under water cliff and return to the submarine is कितना है। यहाँ पर जो सोनार से जो, जो ध्वनि गई, फिर वो सबमरीन तक, सबमरीन से फिर वो उस वाटर से हमें मिला, तो वो कितना हुआ, यहाँ से वहाँ पहुँचने, आपने देखा होगा इस तरह का, मान लीजिए कि कोई बोट बना हुआ है, मान लीजिए ये है, ये है वाटर, हम्म, ये है वाटर है, ठीक है, यहाँ पर, यहाँ पर एक सोनार लगा हुआ है, मान लीजिए कि ये कोई सबमरीन है, यहाँ पर सोनार लगा हुआ है और ये क्लिफ से जाके टकराती है, फिर ये वापस आती है, ठीक है, तो वो टोटल, टोटल टाइम कितना ले रहा है, 1.02 सेकेंड्स ले रहा है। तो हमें ये तो डबल मिल रहा है ना, यहाँ से यहाँ, ये डबल डिस्टेंस कवर कर रहा है ना डिस्टेंस, तो हमें क्या करना है, so the time taken by the sonar plus to, sorry pulse to go from the submarine to the cliff will be half of this time, यहाँ पर उसका आधा हो जाएगा, zero point, zero point five one second. क्योंकि हम लोग जानते हैं कि स्पीड इज इक्वल टू होता है डी बाई टी, तो यहाँ पर हमें डिस्टेंस निकालना है, स्पीड दिया गया है और हमें टाइम भी मिल गया है, तो हम इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ से डिस्टेंस निकाल सकते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे भी क्वेश्चंस आते हैं साउंड से रिलेटेड कि why are the ceiling of the concert hall are curve. Curve क्यों बनाया जाता है? साउंड जो कॉन्सर्ट जो हॉल्स होते हैं उनका जो सीलिंग होता है, दीवारें की छतें जो होती हैं वो कर्व क्यों बनाई जाती है? वो इसलिए बनाई जाती हैं कि the ceiling of the concert hall are made curve so that the sound after reflection from the curve reaches all parts of the hall. जब वहाँ से रिफ्लेक्ट होगा तो वो रिफ्लेक्ट होके सभी दिशाओं में समान रूप से पहुँचे। A curve ceiling acts like a large con concave sound board. Concave sound वो बोर्ड की तरह काम करता है एक curve ceiling and reflect sound down into the audience, और वो तुरंत से ऑडियंस के कानों के पास पहुँचता है। इसीलिए जो कॉन्सर्ट हॉल का जो सीलिंग होता है, छतें होती हैं, वो कर्व बनाई जाती हैं, ठीक है।
तो इस तरह हमने आज बहुत सारे क्वेश्चन किए और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसा नहीं कि नहीं इंपॉर्टेंट है, इससे भी बहुत सारे रिलेटेड हमने बहुत सारे न्यूमेरिकल्स भी यहाँ पे किए और भी मैंने बहुत सारे न्यूमेरिकल्स करवा रखे हैं, आप लोग देखिए तो आपको और अच्छे समझ में आएगा और डिस्क्रिप्शन भी बहुत अच्छे से इस चैप्टर का हो चुका है। और इस चैप्टर से रिलेटेड अभी भी कुछ ना समझ में आए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूँगी आंसर करने की। ओके, तब तक आप इस चैप्टर को ध्यान से पढ़िए और कुछ दिक्कत होने से पूछिए और ठीक से पढ़ाई करिए। Okay, keep watching, bye bye, thank you.